दिया कि अग्निपथ में सरकार बहुत बुरी तरह फंस गई थी, तो उन्होंने maharashtra लाए। अब maharashtra में जब फंस गए तो फिर अब वो जो है तीस्ता वाला ही मुद्दा लाए। गुजरात का चुनाव मैंने एक आपको एक, एक पर्दे के पीछे की कहानी वो बताई दी। लेकिन जो अभी भाई सूर्य प्रकाश मिश्रा जी कह रहे थे कि वो अपना दल बना लें, अपना दल बनाना इतना आसान है नहीं राजीव जी, क्योंकि मेरी जो जानकारी है कि शिंदे के जो समर्थक विधायक हैं वो श्रेणी के हैं। एक श्रेणी वो है जो अंधभक्त हैं शिंदे के, अगर शिंदे bjp में जाते हैं तो bjp में चले जाएंगे, अगर शिंदे अलग पार्टी बनाते हैं तो अलग चले जाएंगे। लेकिन 10 या 11 विधायक ऐसे हैं जो भारतीय जनता पार्टी के अंदर नहीं जाना चाहते, उसके सदस्य नहीं बनना चाहते। और कल जो, जो मेरी थोड़ी बहुत जानकारी वहां से छन छन के आ रही है, वो जानकारी में उन ग्यारह विधायकों ने रखा कि भाई अगर भारतीय जनता पार्टी में ही शामिल होना होता तो फिर हम ये काम पहले क्यों नहीं कर सकते थे। और जिस दिन भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाएंगे तो आपको पता है मुख्यमंत्री कौन होगा, देवेंद्र फडणवीस कोई धर्मशाला तो चला नहीं रहे हैं। तो मुख्य तो अगर ढाई साल के बाद शिवसेना से इतना झगड़ा लेने के बाद वो मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस को बनना है तो फिर एकनाथ शिंदे कहाँ रहे? अभी तो Uddhav Thackeray के नाम पर जितनी दादागिरी वो कर रहे हैं वो नंबर दो हैं एक तरह से, तो यहां वो लूजर नजर आते हैं। दूसरी चीज, सैंतीस से अगर छत्तीस होंगे तो उनका विलय नहीं हो सकता, दल बदल कानून उन पर लागू हो जाएगा। और जैसे कि मैंने बताया कि ग्यारह विधायक अभी भी डिलेमा में हैं, उन विधायकों के परिजन उनके संपर्क में हैं, अपनी उनके पत्नियों के मार्फत संदेश पहुंच रहे हैं। जो दस या ग्यारह विधायक हैं वो किसी भी सूरत में bjp में शामिल नहीं होना चाहते। एक चीज। दूसरी चीज ये है, मेरे पास एक आध मिनट है मेरे पास ना। दूसरी चीज ये है कि जी मैं एक मिनट में खत्म कर देता हूं। दूसरी चीज ये है कि जैसे कि मैंने कहा कि विधानसभा के फ्लोर पर ही फैसला होगा। दो स्थितियां होती हैं, ये अपनी पार्टी तब बना बनाए, मान लीजिए सत्र चल रहा है, सत्र अगर चल रहा है तो उपाध्यक्ष जो हैं वो इनकी पार्टी को एक पृथक, जैसे सैंतीस लोगों का है तो वो मान्यता दे सकते हैं। अब सत्र नहीं चल रहा है तो कानून ये कहता है कि वो चुनाव आयोग के पास जाकर के जाएंगे, जो एक लंबी प्रक्रिया है। ये आवश्यक नहीं है कि चुनाव आयोग आज रात को ये जाएंगे और कल फैसला कर देगा। तो अभी उनका ये दरवाजा भी ये ये भी एक सीमित है। तीसरी चीज, आपको ध्यान होगा दो दिन पहले शिंदे जी का एक बयान आया था कि हमने भी बहुत कानून पढ़ा है और दसवीं अनुसूची के तहत उन्होंने दसवीं अनुसूची का जिक्र किया था। जयशंकर जी याद करेंगे, दसवीं अनुसूची ये कहती है कि अध्यक्ष या अध्यक्ष के, के अधिकार प्राप्त उपाध्यक्ष उसका अंतिम निर्णय अंतिम है और वो बाध्यकारी है, जिसे आमतौर पर किसी कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता। ये दसवीं अनुसूची में साफ लिखा हुआ है। तो जब मैं ये बात कह रहा हूं तो इसका अर्थ ये है कि अब शिंदे चारों तरफ मुश्किलें बढ़ रही हैं और अब मुश्किलें कैसे आसान होंगी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को अब एहसास हो गया है कि जो पटकथा उन्होंने लिखी थी वो शुरुआती फिल्म बहुत अच्छी चल रही थी, पटकथा बहुत अच्छी थी, लेकिन उसका अंत दुखांत या सुखांत होना है वो नहीं लिख पाए थे। अभिमन्यु की तरह चक्रव्यूह में चले तो गए, बाहर कैसे निकलना है अब उनकी समझ में नहीं आ रहा है। जी राजीव जी।